रूस की तरफ से यूक्रेन के खिलाफ इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल यानी ICBM के कथित उपयोग ने दुनिया भर के देशों की चिंता बढ़ा दी है। यह हमला न केवल रूस की सैन्य आक्रामकता का नया संकेत है, बल्कि परमाणु हमले की आशंका को भी जन्म देता है। ICBM का इस्तेमाल आमतौर पर रणनीतिक परमाणु हथियार ले जाने के लिए होता है और इसका यूक्रेन जैसे पड़ोसी देश पर उपयोग असामान्य और गंभीर संकेत देता है। यह कदम ऐसे समय पर आया है जब रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने हाल ही में अपनी परमाणु नीति में बदलाव करते हुए हथियारों के उपयोग की शर्तों को औपचारिक रूप से कम किया है। यह न केवल रूस की परमाणु शक्ति का प्रदर्शन है, बल्कि पश्चिमी देशों और नाटो को एक स्पष्ट संदेश भी है कि रूस अपनी परमाणु क्षमताओं का प्रयोग करने से नहीं हिचकेगा। अगर रूस परमाणु हमले पर उतारू हो गया तो बड़ा विनाश हो सकता है, क्योंकि पुतिन के देश में परमाणु हथियार का जखीरा पर्याप्त है। फेडरेशन ऑफ अमेरिकन साइंटिस्ट यानी FAS के मुताबिक रूस के पास दुनिया का सबसे बड़ा परमाणु हथियार का भंडार है। देश के पास कुल 5580 परमाणु हथियार है, जिनमें से 4380 अभी भी सक्रिय और प्रभावी हैं। इनमें 1710 मिसाइलें रणनीतिक रूप से तैनात की गई हैं। इनमें जमीन में दागे जाने वाली बैलिस्टिक मिसाइल, पनडुब्बियां से छोड़ी जाने वाली मिसाइलें और भारी बम वर्षक विमान शामिल हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि रूस के पास इतनी परमाणु ताकत है कि वह कई बार दुनिया को तबाह कर सकता है। शीत युद्ध के दौरान भी रूस और अमेरिका के पास इतना बड़ा परमाणु शस्त्रागार था जिसने पूरी दुनिया को दहशत में डाल रखा था। रूस की 2020 में जारी परमाणु नीति के अनुसार देश केवल तब तक परमाणु हथियारों का इस्तेमाल करेगा जब तक सामूहिक विनाश के हथियारों से हमला न हो या उसके अस्तित्व को खतरा न हो। हालांकि पुतिन ने हाल ही में संकेत दिया है कि अगर रूस को किसी भी प्रकार का बड़ा खतरा महसूस होता है तो वह इस दिशा में कदम बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा पुतिन ने बेलारूस को भी परमाणु सुरक्षा के तहत रखा है, जिससे यूरोप में तनाव और बढ़ गया है। रूस ने यह भी कहा है कि अगर अमेरिका परमाणु परीक्षण करता है तो वह भी ऐसा करेगा। 2023 में रूस ने परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि यानी CTBT से पीछे हटने का फैसला लिया था। रूस के राष्ट्रपति के पास परमाणु हमले का आदेश देने की पूरी जिम्मेदारी है। उनके पास एक खास न्यूक्लियर ब्रीफकेस होता है जिसे चेजेट कहा जाता है, जिससे वो सीधे परमाणु हथियारों का इस्तेमाल करने का आदेश दे सकते हैं। इस बीच रूस और यूक्रेन के बीच तनाव परमाणु जंग की ओर बढ़ने की आशंका को और गहरा देता है। पुतिन का यह कदम पश्चिमी देशों और नाटो को एक सख्त संदेश है कि रूस अपनी ताकत दिखाने से पीछे नहीं हटेगा। दुनिया अब उम्मीद कर रही है कि स्थिति को संभालने के लिए कूटनीति का रास्ता अपनाया जाएगा, वरना इसका अंजाम बहुत भयानक होगा। कल आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम और यूपी उत्तराखंड की हर छोटी बड़ी खबर के लिए न्यूज़ स्टेट चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस QR code को स्कैन करें।